गुट मर्निंग स्टूडेंट्स। पिसली ग्लास में हमने वन व्यवस्ता, आशरम व्यवस्ता और पुरुशार्थ की बात की थी। इनमें एक सीज कॉमन देखने को मिली होगी आपको कि वन भी चारी थे, पुरुशार्थ भी चारी और आशरम भी चारी माने गए हैं। जिनमें ब्रामान शत्रिये, वैशोर, शुद्र, ये चारवंड थे। इसी प्रकार से आश्रमों में चार आश्रम थे। दमचर्ये, ग्रस्थ, वानप्रस्थ और सन्यास आश्रम। और पुरुशार्थों में हमने बात केती कि चार पुरुशार्थ माने गए हैं धर्म, अर्थ, काम और मौक्ष तो धर्म, अर्थ, काम ये जो तीन संस्कार हैं ये सांसारिक्ता से विक्ति की सांसारिक्ता से जुड़े हैं और जब कि जो चोथा पुरुशार्थ है मौक्ष व है आध्याट्मिकता से संबन्द रखता है अगे हम आज आप历 हम बात करेंगे लेकचर 19 में संसकारों की तो देखें जिस प्रकार से पुरसार्थों की और आस्रम विवस्ता का विधान हमारे धर्म ग्रंत हों मेंखिया गया है उसे प्रकार से संसकारों का प्रावधान भी धर्म ग्रंतों में मिलता है अब ये प्रावधान क्यों किया गया है विद्वानों दरह ये माना जाता है कि प्राचीन जो हमारे रिशी मुनिते वो ये मानते थी की व्यक्ति जब जन्म लेता है तो शुद्र के रूप में लेता है अर्थार्त एक तरह से अज्यानी और अपवित्व होता है इसलिए उसको पवित्र ता परदान करने और विद्वता परदान करने के लिए संसकारों का विधान किया गया है तो यहाँ पर 16 संसकार माने गए हैं, जो हमारे धर्म ग्रंथों में मिलते हैं, और इन संसकारों को करने से व्यक्ति द्विजत्व को प्राप्ट करता है, द्विजत्व का तात्परिय है कि दुबारा जन्म लेता है, अर्थार्थ विद्वता को प्राप्ट करता है, विद्वता को प्राप्त करता है तो यहाँ पर जो सोला संसकार दिये गए है उनके हम अभी थोड़ देर में बात करेंगी उससे फ़ेले हम देखते हैं कि संसकार से तात्पर होता है और परिश्कृत करने से शुद्धी करन करने से होता है अर्थार्त व्यक्ति परिश्करत होता है उसका शुद्धी करण होता है उसके पस्याद उसका जो जीवन है वो सुवेवस्तित हो करके आगे आदर से जीवन के और वो अग्रसर होता है ताथ पर यह है कि व्यक्ति के जीवन को सुवेवस्तित करके पून ताकि ओर ले जाने व पूर्ण जीवन वो व्यतीत करता है एक आधर्स जीवन व्यतीत करता है तो यहाँ पर यह जो संसकार है उनका उलेखम को ग्रह सुत्र धर्म सुत्रों और इस मृतियों में मिलता है तो जो 16 संसकार है वो कौन कौन से है तो देखिए जो पहला संसकार है गर्ब धारण से लेकर और मृत्यु तक 16 संसकारों का विधान हमारे धर्म गरंथों में किया गया है तो यहां पर देखिए पहला जो संसकार है वो है गर्वधारण अर्थार्त माता जब गर्वधारण करती है वहीं से यह संसकार प्रारंब हो जाता है तो हम इसको गर्वाधान भी कहते हैं या गर्वधारन भी कहते हैं आप चाहें तो इसको गर्वाधान भी कर सकते हैं गर्वाधान दूसरा जो है वो है पुन्च्वन तीसरा सीमन्तयन चोथा जातकर्म पाँच्वा नामकर्ण चटा निस्क्रमन सात्मा अन्यप्राशन आठ्वा चूडा कर्म नवा कर्ण वेदन दस्वा नामकर्ण विद्यारंब ज्यारवा उपनयन बार्वा वेदारंब तेर्वा केसांत चौद्वा समावर्टन पंद्रवा विवाह और सोलवा अन्यप्राशन तो देखे इस प्रकार से ये सोला संसकार जो है गरवधारन या गरवाधान पंसवन चीमंत्यन जातकर्म नामकर्ण निश्कर्म अन्यप्राशन चुड़ा कर्म कर्ण वेदन विद्यारंब उपनयन वेदारंब केसांत समावर्टन विवाह और अन्तेश्टी यह सोला संषकारों का विदान अमारे धर्व ग्रतों में किया गया है और इसी क्रम में ये चलते हैं सबसे पहले माता गर्व धारन करती है उसके पष़चात पुंसवन उसके पष़चात सीमटयन फिर जात करम भिश्चात करम इस प्रकार से ये क्रम से ये 16 संसकार जो है वो इनका विधान मिलता है अब हम बात करेंगे रिण एम वम यग्य की अवधाना की तो देखिए विध्वानों का प्राची निश्यू मुनियों का ये मानना है कि व्यक्ति जब जन्म लेता है तो वो रिणी युक्त होता है अर्ठार उस पर कुछे रिण ह होते हैं जिन्हें चुक Addingक विन वह सुक्की प्राप्ति नहीं कर सकता है रिग्वेद में भी जो रिणों का उल्लेख है वो लोकिक और पालूकिक दोनों संदर्वों में मिलता है रिग्वेद के अंतरगत इस बाद का उलेक मिलता है कि वेक्ति जब जनम लेता है तो वो रिण यूक्त होता है अर्थार उस पर कुछ रिण होते हैं और इन रिणों को जब तक वे नहीं चुकाता तब तक उसको सुख की प्राप्ती नहीं होती ना तो इस लोक में और ना ही परलोक में तो यहाँ पर तीन रिणों की अवधाना दी गई है कि व्यक्ति के उपर जन्म लेते ही उसके उपर तीन रिण होते हैं रिसिरिण, देवरिण और पित्र रिण तो यहाँ पर देखिए इन तीन रिड़ों से मुक्त होने का कुछ उपाई यहां पर बताया गया है कि किस प्रकार से इन तीन रिड़ों से विक्ति अपने जीवन में मुक्त हो सकता है और सुक्की प्राप्ति कर सकता है तो सबसे पहले रिड़ों की ही है दिए हम बात करें तो इस रिड़ों से मुक्त होने का उपाई यह बताया गया है कि प्राचीन रिड़ों द्वारा प्राचीन रिड़ों ने जो हमको ग्यान दिया है उस ग्यान को अरजित करके और उसे उस परंपरा में आगे बढ़ा करके पाने वाले पीडियों को बता करके हम रिशी रिण से मुक्ति पा सकते हैं ताथ पर यह है कि प्राचीन रिशी मुनियों द्वारा दिये गए ग्यान को आगे प्रसारित करके और रिशी रिण से मुक्ति प्राप्त की जा सकती है दूसरा है आपके देवरिण तो देवताओं क भी हमारे उपर रिण होता है तो देवताओं के रिण से मुक्ति पाने के लिए व्यक्ति को यग्यादी करमकांड करने चाहिए और इसके साथ देवताओं की इस्तुति प्रात्ना आदी करके वो इस रिण से मुक्ति पा सकता है इसी प्रकार से पित्र रिण की यदि बात करें तो वेकिती जो है संसार में आने के परस्चात, संतानोथ पत्ति के द्वारा, अर्थार्त, मानव जाती की निरन्तर्ता को बनाए रख करके, इस रिन से मुक्ति पासकता है तो ताथ पर यह है कि इन तीनों रिनों से मुक्ति पाने का उपाई भी इसमें साथ साथ दिया गया है और यह भी बताया गया है कि जब तक इन रिनों से मुक्ति विक्ति प्राप्त नहीं करता तब तक नहीं तो इस लोक में और नहीं परलोक में उसकों सुखी प्राप्ति हो सकती है अथा सुखी प्राप्ति के लिए उसे इन तीनों रिनों से मुक्त होना आवशेक है तो आज आपने बात की संसकारों की और रिन व्यवस्ता की आगे हम बात करेंगे रिणो और यग्य की जो अउधाना के अंतरगत है यग्य के विशे में पंच महा यग्य बताएगे हैं कि वेक्ति को अपने जीवन में रहते हुए कुल पांच यग्य करने चाहिए ये देनिक कुछ इन में देनिक यग्य आते हैं और इन यग्यों के मिल में आगे होगी धन्यवाद